प्याज की बढ़ती कीमतों को थामने के लिए सरकार सख्त हो गई है। आयकर विभाग ने महाराष्ट्र की पिंपलगांव बसवंत कृषि उपज Mandi समिति में काम करने वाले जिन छह प्याज व्यापारियों के तेरह ठिकानों पर छापेमारी की है, उनके यहां से करोड़ों की नकदी मिलने की खबर है। लेकिन प्याज उत्पादक संगठन ने इस कार्रवाई से अपने को अलग करते हुए एक नया फैसला लिया है, जिसके मुताबिक वे अब डायरेक्ट सेलिंग का नेटवर्क बनाएंगे। किसान संगठन ने कहा है कि वह इस कार्रवाई का विरोध करके ट्रेडर्स का ढाल नहीं बनना चाहते, क्योंकि व्यापारियों ने कभी किसानों का हित नहीं लिया। महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक संगठन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिगोले के अनुसार किसान और कंज्यूमर के बीच ऐसे मुनाफाखोर लोगों की चेन बन गई है, जिनकी वजह से किसानों को बहुत कम पैसा मिलता है और कंज्यूमर को महंगा सामान मिलता है। इस नेटवर्क को ब्रेक करना है ताकि किसान भी खुश रहे और कंज्यूमर भी। भारत दिगोले ने बताया है कि उनके संगठन के महाराष्ट्र, कर्नाटक, एम पी, गुजरात, तेलंगाना आदि में तीन लाख किसान सदस्य हैं, जिनके माध्यम से वो अलग-अलग शहरों में नेटवर्क बनाएंगे। महाराष्ट्र के भी बड़े शहरों में खुद प्याज की ग्रेडिंग और ब्रांडिंग करेंगे। यहाँ कोंकण और नागपुर में प्याज नहीं होता। इनके मार्केट में भी डायरेक्ट सेलिंग का नेटवर्क तैयार करेंगे। किसान नेता भारत दिगोले ने कहा है कि जब प्याज के दाम में वृद्धि होती है तब तो सरकार को उसे कम करने की चिंता हो जाती है, लेकिन जब दाम इतना घट जाता है कि किसानों को नुकसान होने लगता है, तब सरकार कहाँ चली जाती है। तब भी उसकी एजेंसियों को आगे आना चाहिए कि कम से कम वो किसानों का उत्पादन लागत तो दिलवाए। भारत दिगोले ने बताया है कि हमारा प्याज हमारा दाम आंदोलन पहले से ही चल रहा है। इसके तहत प्याज का न्यूनतम रेट तीस रुपए करने की बात रखी जा रही है, क्योंकि सत्रह से अट्ठारह रुपए प्रति किलो तो लागत ही लगती है। हम किसानों को जागरूक कर रहे हैं कि प्याज का दाम वो मिलकर खुद तय करें। अभी प्याज बाजार के हवाले है। अब तक प्याज उगाने वाले किसानों को इसका दाम तय करने का हक नहीं मिला है। किसान मेहनत करता है और उसका फायदा जमाखोर उठाते हैं। किसान लीडर भारत दिगोले कहते हैं कि नेशनल horticulture बोर्ड ने दो हज़ार सत्रह में बताया था कि प्रति किलो प्याज पैदा करने पर नौ रुपये चौंतीस पैसे की लागत आती है और अब चार साल में यह बढ़कर पंद्रह से अट्ठारह रुपए किलो तक हो गया है। ऐसे में किसानों को कम से कम तीस रुपए कीमत तो मिलनी ही चाहिए। यह तभी हो सकता है जब डायरेक्ट सेलिंग का नेटवर्क बना हो। इसके लिए संगठन के पद अधिकारियों से बातचीत की जा रही है। Bureau report, Market Times T V.